Welcome back friends, my channel fair and care tips. दोस्तों, आज मैं आपके हेल्थ से जुड़ी जानकारी लेकर आई हूँ, क्योंकि आजकल की बिज़ी लाइफ में लोग अपने खान पान का ध्यान रखना ही भूल जाते हैं और उन्हें कई तरह की परेशानियों का सामना करना पड़ता है। इसलिए आज हम उन दोस्तों को बताएँगे कि वे अपने बिज़ी लाइफ में अपने खाने पीने में कौन कौन सी ऐसी चीज़ों को शामिल करें जिससे उन्हें परेशानियों का सामना ना करना पड़े। लेकिन इससे पहले जिन दोस्तों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, वो नीचे दिए गए सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक करके बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। साथ ही साथ अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूलें।
दोस्तों, आज हम आपको चार ऐसे आसान से टिप्स बताएँगे जिसे अपनाकर आप एक महीने में ही अपने पेट की चर्बी को मक्खन की तरह पिघला सकते हैं। ज़्यादातर महिलाएँ पेट की बढ़ती चर्बी से परेशान रहती हैं और इसे कम करने के उपायों की तलाश में रहती हैं। इसलिए आज हम आपके लिए चार ऐसे टिप्स लेकर आए हैं जिसकी मदद से महिलाएँ पेट की बढ़ती चर्बी को आसानी से कम कर सकती है। इस वीडियो के माध्यम से हम आपको बताएँगे कि इन चार टिप्स को अपनाकर आप अपने बेली फैट को दो से चार इंच तक कम कर सकती हैं। जी हाँ, महिलाएँ पेट पर जमा जिद्दी चर्बी से बहुत ज़्यादा परेशान रहती हैं और बहुत उपाय अपनाने के बावजूद इसे कम नहीं कर पाती। ऐसी महिलाओं को निराश होने के बजाय इस वीडियो में बताए गए टिप्स को अपनाना चाहिए। इस टिप्स की सबसे अच्छी बात यह है कि इसे हमें फिटनेस एक्सपर्ट टीना चौधरी जी बता रही हैं और ये टिप्स बहुत ही ज़्यादा असरदार है। इसे लगातार करने से आप अपने पेट की चर्बी को एक महीने में कम कर सकते हैं। वज़न कम करने के लिए आपको प्लैंक स्क्वाट्स रोज़ाना करना होगा। इसमें प्लैंक पोजीशन में आकर पैरों को आगे पीछे करें। असल में इसमें पहले प्लैंक करते हैं, फिर कागासन करते हैं। इसका पूरा असर आपके कोर पर आता है। अगर आप पहले हफ़्ते में इसे 25 बार कर रही हैं तो अगले हफ़्ते में इसे बढ़ाती जाएँ, यानी दूसरे हफ़्ते में 30 और तीसरे हफ़्ते में 40 बार। इस एक्सरसाइज को करें। अगर आप रोज़ाना ऐसा एक महीने तक करेंगी तो आप अपने पेट की चर्बी को 100 प्रतिशत कम होता हुआ देख पाएँगी। दूसरा है पनीर सलाद। रात में अपनी डाइट में पनीर या दाल सलाद को शामिल करना होगा। यह आपके पेट की चर्बी को कम करने के लिए जादू की तरह काम करता है। अगर आपको तेज़ी से पेट की चर्बी को कम करना है तो कुछ तो कोशिश करनी होगी। कार्ब्स के लिए बुरे तो रोटी चावल भी नहीं है, लेकिन कोशिश करें कि रात में पनीर या दाल सलाद ही खाएँ। लेकिन अगर आप रोटी और चावल खा रही हैं तो कम मात्रा में खाएँ। अगर आपका वज़न 70 से 75 केजी है तो 30 से 50 ग्राम तक पनीर या सलाद खाएँ। इसमें आप खीरा, प्याज, टमाटर डाल सकती हैं। आपको ऐसा सलाद खाना चाहिए जो आप आसानी से पचा सकती हैं।
आप चाहे तो इसे हल्का स्टीम करके उसमें घी भी मिलाकर खा सकती हैं। दाल में आप मूंग दाल और उसके साथ सलाद ले सकती हैं। इसमें भी आप हल्का सा घी गर्म करके ले सकती हैं। इससे आपको पोषक तत्वों के साथ साथ कई तरह के फ़ायदे मिल सकते हैं। आजकल कम से कम 90 प्रतिशत लोगों को कब्ज की शिकायत रहती है। पेट की चर्बी को दूर करने के लिए कब्ज से बचना बेहद ज़रूरी होता है। हमारा गर्दन से लेकर पेट तक का हिस्सा बॉडी का इंजन है। डाइजेस्टिव सिस्टम ही खराब हो तो हमारी बॉडी ठीक तरह से काम नहीं करेगी। हमें अपनी बॉडी के सिस्टम को ठीक तरह से चलाना है और इसे चलाने के लिए उसकी सफ़ाई करना बेहद ज़रूरी होता है। अगर आपको किसी कारण से लग रहा है कि रात के समय आपको कब्ज की समस्या हो रही है तो कोई भी घर में बना चूर्ण खाएँ। आप दो तीन चीज़ों को मिलाकर चूर्ण बनाकर ले सकती हैं। आप चाहें तो कब्ज को दूर भगाने के लिए त्रिफला चूर्ण भी ले सकती हैं। अगर आप पेट की चर्बी को दूर करना चाहती हैं तो सुबह के समय आपका पेट साफ होना बेहद ज़रूरी है। कब्ज की समस्या के साथ आप कभी भी अपना बेली फैट कम नहीं कर सकती हैं। अगर आप पेट की चर्बी को कम करना चाहती हैं तो आपको कार्डियो ज़रूर करना चाहिए। ऐसा इसलिए क्योंकि जब हम सांस को लेते हैं या छोड़ते हैं तो हमारा फैट लॉस अच्छे से होता है। टीना चौधरी जी का कहना है कि जब हम सांस को लेते हैं या छोड़ते हैं तो हमारा फैट भी जाता है। यह प्रक्रिया एकदम सही है। जब सांस बढ़ती है तो वेट लॉस होता है। कार्डियो के लिए आप जंपिंग जैक एक्सरसाइज को कर सकती हैं। जी हाँ, जंपिंग जैक एक कार्डियो एक्सरसाइज है। इससे आप तेज़ी से बेली फैट को कम कर सकती हैं।